नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Jyoti Budhia और मैं फिर से आपके लिए लेके आई हूं एक बड़ा ही प्यारा सा topic, psychology behind candlesticks. हर कैंडल चार्ट्स में हर कैंडल हमें कुछ बताता है, हमसे बात करता है। बेसिकली वो हमको ये कहते हैं कि हमें कब बाय करना चाहिए, कब बाय नहीं करना चाहिए, कब सेल करना चाहिए, कब सेल नहीं करना चाहिए। अगर मैं उनकी ज्यादा बातों पे ध्यान न भी दूं और एक एकदम ही नोविस पर्सन है जिसे कुछ भी नहीं आता मार्केट के बारे में, उनके लिए भी ये एक छोटी सी चीज है जो हमेशा काम आ सकती है। कुछ कैंडल ऐसे होते हैं जो आपको ये बताते हैं कि यहाँ पे बाय नहीं बनता है, मतलब आज का दिन बाय के लिए नहीं है। अगर रिवर्स हो गया, मिस हो गया तो हो गया, बट एटलीस्ट अगर वो अगेंस्ट में गया तो फंसने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। दूसरी बात, अगर आज बाय करने का डे है और आपके पास शॉर्ट का न्यूज है तो कम से कम उस दिन शॉर्ट ना करें। तो ये कुछ चीजें जो है बहुत ही छोटी सी चीज है और ये इतनी ही छोटी चीज और सिंपल चीज मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो चलिए हम चार्ट की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि कैसे देखा जाता है कि आज बाइंग नहीं करना चाहिए या आज सेलिंग नहीं करना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, एक ये कैंडल है, जहां पे भी मैं कैंडल पे कर्सर रखूंगी उसका ओपन, हाई, लो, क्लोज सामने आ जाएगा। तो लेट अस से यहाँ पे आप देखते हैं, लेट अस से कि ये जो कैंडल है इसका ओपन क्या है 2856, हाई क्या है 2856। ऑलमोस्ट ओपन और हाई करीब करीब सेम है, मतलब ओपनिंग से ही सेलिंग प्रेशर आना शुरू हो गया। ऐसी बात पे या ऐसे कैंडल पे कम से कम बाय तो नहीं बनता है। अगर शॉर्ट नहीं करना है कोई बात नहीं, लेकिन बाय इस दिन तो नहीं बनता है, हम फिर किसी और दिन देख लेंगे। अगर देखा जाए तो जब भी हम ऐसी सिचुएशन होती है कैंडल की, ओपन और हाई सेम या ओपन और हाई पास पास में है लगभग से हाफ परसेंट, तो यहाँ पे कितना है, ओपन है two five sorry two seven eight five और लो है हाई है, सॉरी ओपन है 2785 और हाई है 2790। ऐसी सिचुएशन में ये भी ओपन और हाई सेम के बराबर हो गया, तो बाय तो नहीं बनता है। अब इसके बाद वाले में आते हैं, 2723 ओपन, 2730 हाई, सात रुपए का सिर्फ फर्क है। हमने आधे परसेंट की बात की थी ना, तो उसी रेंज में है। हाँ, यहाँ आप कह सकते हो, लेकिन इस पर हम बाद में आते हैं। बट these days क्या ये बाइंग के हैं? तो अगर मुझे कोई बाय कॉल देगा या मुझे कोई कहेगा कि बाय कर लो, तो मैं सबसे पहले जाके ये देखूंगी कि कहीं मैं ओपन और हाई के ट्रैक पे तो नहीं हूं। और उसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जैसे कल, कल का क्लोजिंग क्या है 2819, और आज का ओपनिंग क्या है 2856, गैप अप ओपनिंग। ये गैप अप ओपनिंग क्या होता है? मार्केट साढ़े तीन बंद हो जाते हैं, कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज आई होगी, तो इससे मार्केट ऊपर खुला। लेकिन ऐसी क्या बात हो गई कि ऊपर खुलते ही फटाफट सेलिंग शुरू हो गई? That means कि वो जो पॉजिटिव न्यूज थी वो नेगेट हो गई, वो बेकार हो गई और लोगों ने वहां पे सेलिंग करना शुरू कर दिया। और हमारे जैसे कोई भी ट्रेडर, रिटेल ट्रेडर, मेरे सेशंस जनरली रिटेल ट्रेडर्स या नए लोगों के लिए होता है, जिन्हें मार्केट में ये छोटी-छोटी समझ मिल जाए तो बड़ा पैसा बच सकता है। बस यही कोशिश मेरी लाइफ टाइम रहेगी। According to me this is an awareness training which I provide. तो अगर कोई फंस गया होता तो क्या निकलने का चांस है? और एक बात बता दूं, हम स्टॉप लॉस बहुत कम लगाते हैं जो कि गलत है। अगर ये देख लें तो हम बोलेंगे हाँ भाई अब तो ऊपर जाएगा, लेकिन उसके बाद देख लीजिए क्या हालत हो गई है। और फिर आप मुझसे पूछोगे आपको क्या लगता है रिलायंस वापस ऊपर आएगा नहीं आएगा? अब इसको देख के आप खुद बता सकते हो कि अभी तक बाइंग की स्थिति नहीं है। आगे का मैं नहीं जानती, लेकिन एटलीस्ट ये पॉइंट्स तो आप देख के कह सकते हो। यहाँ पे ओपन हाई नहीं है, यहाँ पे ओपन हाई नहीं है, यहाँ पे ओपन हाई नहीं है, तो इनका मैं नहीं बता सकती, लेकिन ये चार कैंडल तो, ये at least one two three sorry तीन कैंडल तो बता सकती हूँ कि नहीं है। अगर मैं ये भी बचा लूं तो भी समझो 2800 से लेके और 2600 तक तो बच सकती हूँ, 200 रुपया मतलब ऑलमोस्ट 7-8% की बचत हो जाती है। उसके बाद एंट्री कब करते हैं, अब वो भी मैं आती हूँ। यहाँ पे जब मैं ओपन और लो देखती हूँ, मतलब ओपन जहाँ हुआ था वहीं से बाइंग स्टार्ट हो गई, तो ओपन कहाँ हुआ था 2435, लो क्या है 2432, तो ये दिन मेरा बनता है बाई का। ये दिन मेरा नहीं बनता है किस चीज का, सेलिंग का। बस ये बात ध्यान रख लीजिए कि जब भी बाइंग की बात आए उस दिन ओपन हाई ना हो, और अगर सेलिंग की बात आए तो ओपन और लो ना हो। देखिए ऐसा है कि इट्स नॉट नेसेसरी कि जो है ये रिवर्स नहीं हो सकता, बट ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, एक ट्रेड ही तो मिस होगा ना, मिस कर दीजिए, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी। लेकिन जानबूझ के यहाँ पे सेलिंग करना ये तो मेरी समझ के बाहर की चीज है। तो कुछ डिसिप्लिन्स ऐसे हैं जो मैं नहीं तोड़ सकती। इन्हीं में एक और आता है गैप डाउन ओपन लो। ये गैप डाउन ओपन लो क्या है, कल का क्लोज कितना है 2422, आज का ओपन कितना है 2400, यानी 22 पॉइंट नीचे है। कुछ ना कुछ नेगेटिव न्यूज थी, तो फिर मार्केट खुलते ही बाइंग क्यों हो गई, सब लोग बाइंग क्यों स्टार्ट कर दिए, मतलब वो न्यूज नेगेट हो गई, वहां पे किसी को भी इंटरेस्ट नहीं था शॉर्ट करने का और उन्होंने बाइंग शुरू कर दी। अब जब बाइंग शुरू कर दी तो मार्केट ऊपर जाने लग गया। मुझे नहीं पता नेक्स्ट डे क्या होगा, लेकिन आज का मुझे ये लग रहा है कि ये सेलिंग का डे नहीं है। तो इसलिए क्या है, ये छोटी छोटी ट्रिक से मैं अपने आप को लॉस से बचा सकती हूँ। हाँ, अगर जो लोग शॉर्ट करें, लेट अस से हमारे यहाँ भी किसी ने शॉर्ट कर दिया, तो लेट यहाँ पे शॉर्ट किया, ये क्या प्राइस है, समझो 2850 पे शॉर्ट किया होगा या 2825 पे शॉर्ट किया होगा, जहां भी किया होगा। तो इस हाई के जो हाई है 2856, लगभग इसके 1% ऊपर, मतलब 2820 के लगभग आपका स्टॉप लॉस होना ही चाहिए। क्यों? तभी तो वो न्यूज नेगेट हो गई, मतलब ये जो ट्रेड है उसका एसएल हिट हो गया। और जहां तक मैंने देखा है अभी तक, आगे का पता नहीं, जब भी हम सिखाते हैं, हम आज जो सिखाते हैं अपनी पास्ट परफॉर्मेंस, पास्ट ऑब्जर्वेशंस पे सिखाते हैं कि इसमें अप्रोक्सीमेटली 80 टू 90% सक्सेस रेशियो है।
एंड ये सभी जगह काम आता है, आप इसे कहीं भी देख लीजिए, स्टॉक में देख लीजिए, आप इसे निफ्टी में देख लीजिए, कहीं भी देख लीजिए, जहां आप चाहें वहीं देख लीजिए। निफ्टी में मैं हाफ परसेंट नहीं लूंगी, निफ्टी में मैं अप्रोक्सीमेटली पॉइंट टू फाइव बेसिस पकड़ लूंगी, या समझो पच्चीस से तीस पॉइंट पकड़ लो, बस इतना तो निफ्टी में फ्लक्चुएट हो जाता है। तो अब ये कितना है, ओपन और हाई वन एट जीरो एट जीरो और हाई है वन एट जीरो नाइन फाइव, पंद्रह पॉइंट्स, हम पच्चीस पॉइंट लेके चले थे। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट, ये कहाँ बंद हुआ था, वन एट जीरो फाइव थ्री, ओपन कहाँ हुआ वन एट जीरो एट जीरो, तो मतलब गैप अप होके ओपन हाई हो गया, मतलब पॉजिटिव न्यूज खत्म हो गई। ऐसी सिचुएशन में मैं इसे एटलीस्ट बाय तो नहीं करूंगी, राइट। वही यहाँ पे देखिए, पास में ही दिख गया, open and low almost same, सिर्फ चौदह पॉइंट का फर्क है। यहाँ पे देखिए open and low almost चौदह पॉइंट का फर्क है, ज्यादा नहीं है, right. Open and low and gap down, कल का क्लोज कितना है वन सेवन फोर सिक्स फोर, आज का ओपन कितना है one seven four three six. Gap down होके लोगों का इंटरेस्ट सेलिंग में खत्म हो गया और उन्होंने बाइंग स्टार्ट कर दी, उसका रिजल्ट तो ये इंट्राडे में भी काम आ सकता है, ये पोजिशनल में भी काम आ सकता है, बट जो भी करें हेज के साथ और सावधानी के साथ करें। ये एक छोटी सी मेरी कोशिश थी आप लोगों को सिर्फ इतना बताने के लिए कि जब भी कोई बाय आए तो ये देख लीजिए कि वो दिन ओपन और हाई ऑलमोस्ट सेम ना हो, या gap up open and high almost same ना हो, और जिस दिन सेलिंग की बात आए उस दिन open and low almost same ना हो, या gap down open and low same ना हो। I hope मेरी एक ये छोटी सी कोशिश आपको समझ में आ गई होगी। और फ्रेंड्स, बस इतनी छोटी सी एक ट्रिक है ये मार्केट की, इसको हैक बोल सकते हैं, मतलब जैसे कहते हैं ना कि भाई हैक्स है ये समझने के लिए। तो चार्ट्स नहीं आए कोई बात नहीं, नॉलेज मार्केट की नहीं है कोई बात नहीं, मैंने कौन से टाइम फ्रेम में दिखाया कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं डेली देखती हूँ। डेली का टाइम फ्रेम इसे कहते हैं, जहां पे रोज सुबह कैंडल क्या बनती है। अब आप कहोगे तो साढ़े तीन बजे पता चलेगा, नहीं, साढ़े नौ से इसका हमको कंस्ट्रक्शन समझ में आने लगता है। थोड़े दिन ऑब्जर्व कीजिए, सब समझ में आने लगेगा। जब भी आपके पास कोई कॉल आए एक बार देख लीजिए, साढ़े नौ बजे दस बजे आपको अपने आप समझ में आने लगेगा कि ये ट्रेडेबल है या नहीं। और फिर क्या, धीरे धीरे सीख जाएंगे। That's all, it's so simple. Simple tricks works the best. चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में, कुछ और नया ट्रिक लेके आएंगे आपके लिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ये छोटी छोटी ट्रिक्स का जरूर ध्यान रखिएगा। Thank you very much, bye.